असलाम अलेकूम आज हम नहींगे हाइदरबादी चिल्नी चिकन खोर्मा की रेसिपी बहुत ही ज्यादा मज़िदार और यूनीक खोर्मा की रेसिपी है यह आप लोग इसे जरुर ट्राइग करें बहुत सिंपल भी है रेसिपी स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है मेरे वीडियो के नीचे देखी इस तरह से सब्सक्राइब रेक कलर में लिखा होगा उसे प्रेस कर दें जैसे ही आप प्रेस करेंगे देखिए एक बल आइकोन नजर आएगा इसे भी प्रेस कर दें जब सबस्क्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दें ये रेसिपी के लिए सबसे पहले आधा किलो चिकन ले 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 पीजस मीडियम होने चाहिए इसमें थोड़ी सी हल्दी दाल दें 1 बाइ 4 टी स्पून एक टेबल स्पून अधर क्लेसून का पेस्ट थोड प्लेड चैन में एक टेबल स्पून तेल गरम कर लें इसमें चिकन के पीसस दालगे चिकन के पीसस्त को छ कर JU dau यचा गल्यों कर लेका कर दो एक प्लेट में झिवसा रख लेते हैं कि झालना के बद जो बचा हूवा तेल हैं से भी हैं इसमें फोड़ीर दाल के रोस्ट करेंगे इसमें दालिए 1 by 4 cup मुंफली याने पीनट्स यह कुछ 40 ग्रैम होंगे देखिए यह मेजेर है इसका 1 by 4 cup काजू 1 by 4 cup यह भी 40 ग्रैम है यहने 40 ग्रैम 1 by 4 cup पिल यह कुछ 20 ग्रैम होंगे तीन टीस्पून धन्या एक टीस्पून जीरा फ्लेम को मीडियम पे रखके भूनिए आखिर में इसमें 1 by 4 cup कोकोनेट पाउडर दाल देखिए कोकोनेट पाउडर ना हो तो इसके पीसस भी दाल सकते हैं याने सुखा नारियल खोपरा भी दाल सकते हैं यह कुछ 25 ग्रैम होगा याने 1 by 4 cup देखिए इसी से मेजर किया है मैंने यह स्टैंडर्ड मेजरमेंट है इन सबको अच्छे से भून ले यह तो रोस्ट होके रेड पाणी दाल के पीस लें पिसाओ पेस्ट अप तयार है इस रेसिपी के नेक्स टेप के और हम बढ़ते हैं पैन में 2 टेबल स्पून तेल गरम कर लेते हैं इस रेसिपी के लिए मैं मुंफली का तेल याने ग्राउन नट उयूस कर रही हूं याने पीनट आपकी मर्जी जो तेल आप यूस कर सकते हैं तेल गरम हो चुका है इसमें एक टीस्पून जीरा दाल दें एक टीस्पून राइंज और एक टीस्पून काली मिस इन्हें हल्का साटे कर लें थोड़े से करी पता याने करेपक दाल दें नेक्स इसमें दो मीडियम साइज की प्यास दाल सकते हैं आप काट के भी दाल सकते हैं लेकिन थोड़ी बारी काटिए या आप प्यास को पीस के भी दाल सकते हैं इसको हल्का साटे कर लें ज्यादा नहीं इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए यह तो रेडी है फ्राइ होके नेक्स्ट इसमें दो टीस्पुन अध्रकलेसुन का पेस्ट डाल दें इसे भी भून लें कच्छी बू जाने तक थोड़ी सी हल्दी डाल दें दो या तीन चुट की ज्यादा नहीं फ्लेम को हाई पे रखके भूनिये नेक्स्ट इसमें यह पिसा हुआ पेस्ट डाल देते हैं इस पेस्ट को डालने के बाद अच्छे से भून लें इस पेस्ट को अच्छे से भूनने के बाद इसमें चिकन के पीसस डाल देते हैं फ्राइ किये हैं चिकन के पीसस फ्लेम को लो पे रखके इसे मिक्स कर लें मिक्स करने के बाद चिकन को इन मसालों के साथ भून लेते हैं चिकन को मैंने मसालों के साथ बहुत अच्छे से भून लिया है दो से तीन मिनिट के लिए अफलेम को लो पे रख दें क्योंकि यह चिली चिकन विद ग्रेवी है अब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे देखिए बड़े साइस की हरी मिर्च ले ले लें अगर यह अवेलबल ना हो तो छोटे साइस की भी ले सकते हैं is जले रही हुँए, क्योंकि हम इसमें लाल मिच पाउडर नहीं डाल रहे हैं। इसको कट करके डालें। देखिए इस तरह से कट कर लें थोड़े से बड़े साइज में। और चाहें तो हरीमिच जयादा भी डाल सकते हैं या इससे भी कंडाल सकते हैं। इसे भी मिक्स कर लेते हैं हर इमिच आखिर में दालने से हर इमिच की बहुत अच्छी खुश्बू आती है हमारे ग्रेवी में यह बहुत ही डिफ्रेंट रेसिपी है और काफी मज़े का सालन बनता है आप लोग इसे जारू ट्राइए करें आप इसे रोटी के साथ खा सकते ह हर इमिच डाल के थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें पानी डाल दें पानी मैंने इस कप से दो कप डाला है इसमें नमक डाल दें चिकन में थोड़ा सा नमक अल्रडी है इसमें थोड़े से धनी और पुदीने के पत्ते डाल देते हैं आचे खुश्बू आएगी थोड़ा नीम्बू का जूस एक टीस्पून इसे मिच्स कर लें कि फ्लेम को हाई पर रखिए जब इस तरह से पकना स्टार्ट हो जाए फ्लेम को लो पर रख दें इस पर लिट बंड कर दें चिकन अच्छे से गलने तक लो फ्लेम पर ही पकाएं वाउ चिकन ग्रेवी कितनी मज़े की मुल इस फिर्ट यह की बहुत ही ज्यादा मज़े की होती है यह जरू की चिकन भी इसमें अच्य से गल रख होता है चिकन इसमें अफिर में इसमें फ्रेश क्रीम दाल डेते हैं यह आपका आसानी से सुपर मारकेट में मिल जाएगा ना मिलें दूधS lived मलाई दूद के साथ पीसके डाल दे अगर वो भी ना हो तो सकिप कर सकते हैं लेकिन इसे डालने से टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा हमारे ग्रेवी का इसे मिक्स कर दे मज़ेदार हैदरबादी चिली चिकन विद ग्रेवी तैयार है फ्लेम बन कर देते हैं कॉमेंट में जरूर बताएं आपको मेरी आज की ये मज़ेदार हिद्रवादी चिली चिकन खुर्मा की रेसिपी कैसी लगी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और लाइक करना ना भूलें वीडियो देखने के लिए शुक्रिया अस्साराम अलेकूम